नमस्कार दोस्तों, आज मैं हाजिर हूँ, एक नए फ्रेश एप्षोड के साथ में, आज की वीडियो में हम बात करेंगे, ब्लैक टर्म लाइन के बारे में, ये क्या होता है, कहां से आता है, इसको कौन-कौन धारन कर सकते, इसको धारन करने के लाब क्या होते हैं, क्यों पह सबसे पहले देखते रहें, तो दोस्तों, सबसे पहले आई जानते हैं, ब्लैक टर्म लाइन क्या होता है, कहां से आता है, दोस्तों, ब्लैक टर्म लाइन को हिंदी में तुर्मूली नाम से भी जाना जाता है, ये विभन प्रकार की शेट्स में आता है, काला, पीला, हरा, नीला गुलाबी कई प्रकार की तुर्मुली आते हैं लेकिन आज हम ब्लैक टर्म लाइन के बारे में बात करेंगे यह एक सेमी प्रिश्यस स्टोंस की कटेगरी में आता है इसका रासाइनिक संगठन बहुत जटिल होता है इसमें इसमें अलमुनियम सिलकन बोरान और कई प्र जानते हैं ब्लैक टर्म लाइन के बारे में आप इसे क्यों धारन करें इसको धारन करने से आपको क्या-क्या प्रापत हो सकती है आपकी जीवन को कैसे बदल सकता है दोस्तों सबसे पहले यह आपके लिए क्लीनर का काम करता है या आपकी बाडी में कोई ऐसा निगेटिव तो विराज माना है जिसके कारण आप जीवन में विभिन प्रकार की समस्ताओं से ग्रिसित हैं जो उनका सामना करना पड़ रहा है यहां निगेटिव तक तो दो तरह के होते हैं एक तो मेडिकल साइंस में जोकी दिखाई देते हैं आप रिपोर्ट कराएंगे तो आपको कु आप तेजी नहीं ला पा रहे हैं तो उसको तेजी से करने के लिए आप इस क्रिश्टल का प्रयोग कर सकते हैं दोस्तो ब्लैक टर्मलाइंग प्रोटेक्टिव स्टोन की तरह भी कारे करता है यानि कि आपकी ऊपरी बाधाओं से नजर से दुरगटनाओं से दोशों से आपके ऊपर असर नहीं कर पाएगा दोस्तों यह रत्न आपकी जीवन में आने वाली सभी प्रकार की बाधाओं यानि रुकावटों को भी दूर करता है या रूट चक्र को जाग्रित करता है और बैलेंस करने का भी कारे करता है यादि आपको अनिद्रा की शमस्या आप र प्रेसलेट के फॉर्म में भी आप इसे पहन सकते हैं और रख दोनों सकते हैं तो यह आपके घर में निगेटिव एनर्जी को दूर करने का प्यास करेगा दोस्तों इस रत्न को धार्ण करने से व्यक्ति की जीवन में शान्ती और इस्थिरता आती है इसको धार्ण करने से डर और नकारात्मकता खतम हो जाती हैं दोस्तों ब्लैक टर्म लाइन पहनने के बाद यह आपके जीवन में आपके दुर्भागय को सवभागय में परवर्थित करता है आपके जीवन में आने वाले खत्रों को आप से दूर करता है और इस रत्न को धर्ण करने से आपके जी तोटका किया कराया या बुरी शक्तियों को कोई भी निगेटिव प्रभाव है तो इसका ब्रेसलेट पहने से आपके अंदर शीगर रहत देखने को मिलेगी आपके भविष्च में ये नकारात्मक्ता को संपूर रूप से समात्त कर देगा दोस्तों ब्लैक टर्म लाइन आप पत्ति प्रिच्छ वीडियो वीडियो बनाया हुआ है वह था आपका ब्लैक ऑफेटियन पत्थर ये दोनों पत्थर देखने में हुबाहू होते हैं लेकिन जब आप इसे लेंस के माद्याम से देखेंगे तो आप दोनों में आसानी से अंदर कर पाएंगे और दोस्तों इ certificate की भी आप शकता होते हैं किसी अच्छी प्रमाड़ित लैप का certificate होना बहुत अवश्यक है क्योंकि black term line जैसे दिखने वाले अन प्रकार की प्लास्टिक और ग्लास को भी बना कर बेचा जा रहा है तो इसलिए मैं आपको यही recommend हमेसा करता हूं कि आप इसकी पैचान करने के ल लेगा लॉकेट के रूप में रिंग के रूप में सभी प्रकार से अबलेवल है लेकिन मैं recommend यही करता हूं कि bracelet आप इसका पहने ब्रेस्ट एक ऐसा होता है संपून रूप से लाबकारी है क्योंकि आपकी रिष्ट में आने के बाद आपकी सभी नाडियों को जिनका कर सकता है तो दोस्तों जर्नली यह crystal शनी राहु केतू के लिए कार करता है अगर आपकी कुंडली में शनी राहु केतू की इस्तिती अच्छी नहीं है यह अपना दुश प्रभाव दे रहे हैं यह इस प्रकार की कोई समस्या दे रहे हैं तो आप इस रत्म को धर्ण करके इ दब्धे प्रशन मामलों में लेकिन इससे पूरूफ कुंडली का विशिलेशन आवशक रूप से करा लें यह विशिलेशन आप हमारे संस्थान पर दिये गए नंबर पर जाकर प्राप्त करा सकते यह बिल्कुल निशुल्क है आपको बता दिये जाएगा कि आप यह रत्न पहन सकता हूं यह नहीं पहन सकता हूं उसी के नुरूप मैं आपको दूसरा रतन बताने का प्रयास करूंगा अब दोस्तों आए जानते हैं इसे धर करने की नियम और विधी के बारे में उस सबसे पहले से क्लीन करना निवारे क्लीन करने के लिए गंगा जल सब्षे इसके बाद आप इसे साफ कपड़े से पोशने के पिशाथ आप इसे अपने हतैली के बीच बीच मैनिफेस्ट करें में इमेजिन करें अर अर अपने सभी सपनों को जीए और आप यासा सोचें अपनी और इन चीजों को आट्रेक्ट करें कि आप जो चीज़ए चाहर है है पुरह को द करने का मन नमा इस मंत्रों का 108 egg side बार सेपरेटली मंत्रों का जाब करके आप इस रत्म को द्रयाण कर सकते हैं और दोस्तों तो यदि रहा करने के आवशक्ता नहीं पढ़ेगी तो दोस्तो जूँस्ता आप बलैग टर्म लाइन से जुड़ा आज का हमारा वीडियो आशा करता हूं कि आज पसंद आया होगा और ब्लैक टर्म से मंद में कोई कोशन है तो आप उसे कमेंट बाउक्स में लिक लिखकर हमसे से पूछ सकते हैं आपको रूबलाय दिया जाएगा तो मिलते हैं आप से अगली नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जहन धन्यवाद